किसी गांव में दो लड़के रहा करते थे। एक लड़के का नाम सोहन तो दूसरे लड़के का नाम मोहन था। उन दोनों लड़कों में बहुत ही गहरी दोस्ती थी। उनकी दोस्ती की बात सारे गांव में हुआ करता था। सभी लोग कहते थे कि दोस्ती हो तो इनके जैसी। एक दिन दोनों को अपने गांव से किसी दूसरे गांव जाना था। वो दोनों चलने के लिए तैयार हो गए। उनके रास्ते में एक जंगल पड़ता था। वो जंगल के रास्ते से जा रहे थे। दोनों को भय था कि कहीं किसी जंगली जानवर से उनका सामना न हो जाए। सोहन बोला, मित्र डरो नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। कोई भी खतरा आ जाए, मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा। इसी तरह बातें करते हुए वे आगे बढ़ते जा रहे थे कि अचानक एक भालू उनके सामने आ गया। दोनों दोस्त डर गए। सोहन डर के मारे तुरंत एक पेड़ पर चढ़ गया। मोहन को पेड़ पर चढ़ना नहीं आता था। मोहन डर गया। अचानक एक उपाय उसके दिमाग में आया। वो जमीन पर गिर पड़ा और अपनी सांस रोककर एक मृत व्यक्ति की तरह लेटा रहा। भालू नजदीक आया। मोहन के चारों ओर घूमकर वो उसे सूंघने लगा। फिर वह भालू वहां से चला गया। भालू के जाते ही सोहन पेड़ से उतर गया। सोहन ने मोहन से पूछा, वो भालू तुम्हारे कान में क्या कह रहा था? भालू ने मुझसे कहा कि कभी भी ऐसे दोस्त पर विश्वास मत करना, तो तुम्हें विपत्ति में अकेला छोड़कर भाग जाए।